नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Amit's classes में। मेरा नाम है अमित और आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे IBPS RRB officer scale second और थर्ड के बारे में। जी हाँ, यहाँ पे हम समझेंगे कि ऑफिसर स्केल सेकंड और थर्ड के लिए Eligibility क्या चाहिए, इसका Syllabus क्या होता है और Exam Pattern क्या होता है। ठीक है, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप बैंकिंग एग्जाम की तैयारी करें तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। इंपॉर्टेंट जो भी चीज़ें होती हैं वो हम आपके साथ ज़रूर डिस्कस करते हैं। ठीक है, तो चलिए यहाँ पे हम देखते हैं कि आरआरबी ऑफिसर स्केल सेकंड और थर्ड के बारे में थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन। जैसा कि दोस्तों हम सभी को पता है कि IBPS RRB जो होता है, ठीक है, ये चार तरीके के एग्ज़ाम्स लेते हैं। ठीक है, जिसमें से हम इसको दो तरीके के बांटेंगे। ठीक है, एक फ्रेश कैंडिडेट्स के लिए, एक एक्सपीरियंस्ड कैंडिडेट्स के लिए। फ्रेश कैंडिडेट्स के लिए जो पेपर होता है वो होता है क्लर्क का और पीओ का, जिसको हम ऑफिसर स्केल फर्स्ट भी कहते हैं। वहीं पे जो अनुभवी होते हैं उनके लिए होता है ऑफिसर स्केल सेकंड और ऑफिसर स्केल थर्ड। तो जो ये है इसके बारे में सभी को पता है, ठीक है, और जो ऑफिसर स्केल थर्ड सेकंड है इसके बारे में थोड़ा सा कम पता रहता है। ठीक है, तो ये क्वेश्चन आपसे भी इंटरव्यू में भी पूछा जा सकता है अगर आप पीओ के एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं कि आप अपने आप को पाँच साल बाद कहाँ देखना चाहते हैं, तो आप यहाँ से आसानी से बता सकते हैं कि सर हम अपने आप को पाँच साल बाद यहाँ देखना चाहते हैं। ठीक है, तो चलिए डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले आपको एक चीज़ ये समझनी होगी कि जो ऑफिसर स्केल सेकंड है, ठीक है, थर्ड के बारे में तो बात करेंगे ही करेंगे, पहले आप ऑफिसर स्केल सेकंड के बारे में समझिए। ठीक है, इसके लिए दो तरीके के पद होते हैं। ठीक है, एक होता है जीबीओ का और एक होता है एसओ का। एसओ का मतलब होता है स्पेशलिस्ट ऑफिसर और जीबीओ का मतलब होता है जनरल बैंकिंग ऑफिसर। ठीक है, तो स्पेशलिस्ट ऑफिसर के लिए क्या चाहिए? एग्रीकल्चर के फील्ड में कुछ हो, ठीक है, एलएलबी हो, होटल मैनेज सॉरी एमबीए हो आपका, ठीक है, ऐसे कुछ कोर्सेज हैं अगर आपके पास तो डेफिनेटली आप स्पेशलिस्ट ऑफिसर के लिए जा सकते हैं। उसके बारे में हम अलग से वीडियो बनाएंगे, लेकिन यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे जीबीओ के बारे में, जनरल बैंकिंग ऑफिसर। ठीक है, तो सपोज that आपका सिलेक्शन हो गया है क्लर्क पद पे या फिर आपका सिलेक्शन हो गया है ऑफिसर स्केल फर्स्ट के पद पे, तो क्या करना है आगे इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले आपको एक चीज़ ये समझना होगा दोस्तों कि बहुत से कैंडिडेट्स कंफ्यूज रहते हैं कि वो एज अ क्लर्क हैं तो क्या ऑफिसर स्केल सेकेंड के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे मेरा जो जवाब नहीं, जो इंस्टीट्यूट का जवाब है वो है नहीं। ठीक है, आप क्लर्क के पद पे रह के ऑफिसर स्केल सेकेंड के लिए फॉर्म नहीं फिल कर सकते हैं। ठीक है, चाहे जितने साल का आपके पास अनुभव हो, आपके पास अनुभव क्या होना चाहिए, 2 year as an officer in a bank और फिनेंशियल इंस्टीट्यूशंस, ठीक है। आपके पास 2 साल का जो अनुभव है वो एज ए ऑफिसर होना चाहिए बैंक में, ठीक है। और दूसरी चीज़ ये है कि यहाँ पे आपको जो मार्क्स होना चाहिए ग्रेजुएशन में वो होना चाहिए 50%, ठीक है। ये किसके लिए है? Officer scale second general banking officer के लिए, ठीक है। तो समझ गए आप कि क्या चाहिए आपको। पहले तो आपको ग्रेजुएशन में 50% मार्क्स चाहिए, 2 ईयर का एक्सपीरियंस चाहिए, वो भी एज एन ऑफिसर बैंक में, ठीक है। और आपका जो ग्रेजुएशन है वो किसी भी फील्ड में हो सकता है, ठीक है, तो वो मायने नहीं रखता है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं ऑफिसर स्केल थर्ड के लिए, ठीक है। ऑफिसर स्केल थर्ड के लिए आपको यहाँ पे क्या चाहिए, मिनिमम 5 ईयर का एक्सपीरियंस चाहिए, ठीक है। कितना चाहिए दोस्तों? 5 साल का अनुभव, ठीक है। तो अगर आप एज अ पीओ सेलेक्ट होते हैं तो 2 साल के बाद आप ऑफिसर स्केल सेकंड के लिए अप्लाई कर सकते हैं और 5 साल के बाद ऑफिसर स्केल थर्ड के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो अगर आपसे इंटरव्यू में ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि आप अपने आप को 5 साल बाद कहाँ देखना चाहते हैं या कहाँ पाएंगे, तो आप सीधा सा जवाब दे सकते हैं कि सर मैं 5 साल बाद अपने आप को ऑफिसर स्केल थर्ड रैंक पर देखना चाहूँगा, क्योंकि एक प्रोसेस है जिसके माध्यम से मैं जा सकता हूँ, ठीक है। तो चलिए ये हो गया Eligibility के लिए, ठीक है। कंफ्यूज मत होइएगा, क्लर्क के जो कैंडिडेट्स हैं वो अप्लाई नहीं कर सकते हैं ऑफिसर स्केल सेकंड के लिए, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे हम समझते हैं कि जो ये है इसका Syllabus क्या है, ठीक है। तो अगर हम इसके Syllabus की बात करें दोस्तों, तो देखिए जो ऑफिसर स्केल सेकंड का है, ठीक है, उसके बाद ऑफिसर स्केल थर्ड की हम बात करेंगे तो ऑफिसर स्केल सेकंड जो जनरल बैंकिंग ऑफिसर का है उसको हम समझते हैं। डिट्टो एकदम same to same officer scale first का पेपर होता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे सिर्फ 2 लेवल का होता है एग्जाम, ठीक है। एक होता है प्री एग्जाम और प्लस हो जाता है इंटरव्यू। और आपने ऑफिसर स्केल फर्स्ट में क्या दिया था? आपने ऑफिसर स्केल फर्स्ट में दिया था प्री, फिर दिया था मेंस, फिर दिया था आपने इंटरव्यू, ठीक है। तो ये 3 प्रोसेस आपको नहीं देने हैं, सीधा सीधा ये प्री कम मेंस दोनों आप समझ सकते हो इसको। उसके बाद डायरेक्ट आपका इंटरव्यू होगा। Syllabus की बात करें तो जो Syllabus ऑफिसर स्केल फर्स्ट का था वही है, जहाँ पे रीजनिंग आपको आएगा 40 क्वेश्चंस 50 मार्क्स के। क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड या डेटा इंटरप्रिटेशन की अगर हम बात करें तो ये भी 40 क्वेश्चंस आएंगे 50 मार्क्स के, ठीक है। यहाँ पे फाइनेंशियल अवेयरनेस ऐड हो जाता है। वहाँ पे हम क्या पढ़े थे ऑफिसर स्केल फर्स्ट के लिए जनरल अवेयरनेस, ठीक है। यहाँ पे फाइनेंशियल अवेयरनेस हो जाता है। फाइनेंशियल अवेयरनेस का पूरा Syllabus क्या है इसके बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस कर लेंगे, ठीक है।
फोर्टी क्वेश्चंस फोर्टी मार्क्स, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे आपको ये समझना होगा दोस्तों कि इंग्लिश या हिंदी, क्योंकि आप आरआरबी के में हैं, ठीक है, तो आप हिंदी या इंग्लिश में कोई भी एक चूज कर सकते हैं, ठीक है। तो आप मान लीजिए कि आपने हिंदी चुना तो आप फोर्टी क्वेश्चंस होंगे फोर्टी मार्क्स के, ठीक है। और वहीं कंप्यूटर नॉलेज हम सभी को पता है कि फोर्टी क्वेश्चंस होंगे जो कि ट्वेंटी मार्क्स के होंगे, ठीक है। तो यहाँ पे ये थोड़ा सा कट जाएगा, टू हंड्रेड क्वेश्चंस होंगे और कितने मार्क्स के होंगे, टू हंड्रेड मार्क्स के होंगे। आपको जो टाइमिंग मिलेगी वो टू आवर्स की मिलेगी। वहीं अगर हम बात करें नेगेटिव मार्किंग की, तो जी हाँ, यहाँ पे होता है नेगेटिव मार्किंग वन बाई फोर्थ की, ठीक है। तो कंफर्म हो गया सब, ठीक है। अब चलिए बात कर लेते हैं ऑफिसर स्केल थर्ड के बारे में, ठीक है। ऑफिसर स्केल थर्ड की अगर हम बात करें तो रीजनिंग में भी यहीं पे सेम वही forty questions fifty marks, quantitative aptitude forty questions fifty marks, ठीक है। यहाँ पे भी फाइनेंशियल अवेयरनेस इंक्लूड हो जाएगा जो कि आपका फोर्टी क्वेश्चंस फोर्टी मार्क्स के होंगे, कंप्यूटर फोर्टी क्वेश्चंस ट्वेंटी मार्क्स के, और हिंदी या इंग्लिश में कोई भी एक जो कि फोर्टी क्वेश्चंस होंगे फोर्टी मार्क्स के, ठीक है। और यहाँ पे भी आपको टाइमिंग मिलेगा दो घंटे का। और अगर मैं यहाँ पे बात करूँ नेगेटिव मार्किंग की, तो जी हाँ, यहाँ पे भी नेगेटिव मार्किंग होगी और वन बाई फोर्थ की ही होगी, ठीक है। तो आई होप आपको ये पूरा जो सिनारियो है ये समझ में आ गया होगा कि कैसे क्या-क्या होना है, ठीक है। बाकी अगर आपको ऑफिसर स्केल सेकंड या थर्ड से लेके कोई भी कन्फ्यूज़न है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, हम आपको गाइड करेंगे और आपको अब बेस्ट सोर्सेज प्रोवाइड करेंगे कि आपको कहाँ से पढ़ना चाहिए। नेक्स्ट वीडियो अगर आपने प्यार दिया तो हम आपको बताएंगे कि आपको बुक्स कौन-कौन सी पढ़नी चाहिए, ठीक है, स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए आपकी, ठीक है, कि किस तरीके से आप अपनी तैयारी करिए, क्योंकि डेफिनेटली अगर आप ऑफिसर स्केल सेकंड के लिए जा रहे हैं तो आप ऑफिसर स्केल फर्स्ट के तहत कार्य कर रहे होंगे, ठीक है। तो इस दौरान आपको अपनी तैयारी कैसे करनी है, इन सब चीज़ों के बारे में हम डिस्कस करेंगे। बस आपको क्या करना है, आपको बस कमेंट बॉक्स में बताना है कि हमें बुक्स, ठीक है, या फिर टीचर्स, ये सब चीज़ें आप हमको बताइए, हम आपको बताएंगे और आप उनको फॉलो करके आराम से पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करिएगा, अपने दोस्तों से शेयर करिएगा जो भी इस वीडियो के लिए एलिजिबल हो, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों, धन्यवाद।